भारत देश की बधाल स्थिति एवं घटित समसमाई घटनाओं एवं मौलिक अधिकार वेधर्म निर्पेक्ष्टा की हनान एवं समवधान में छेरचार के वज़ा से उत्पन स्थिति के निराकरण के संबन में सिंग्रॉली के कई नागरे को द्वारा कलेक्टर को मानने राष्ट्रपती के ना ग्यापन दिया गया ग्यापन में कहा गया है कि भारतेश आर्थिक मंदी वे बधाली में चल रहा है जीडिप का इस्तर गिर रहा है वे अपारी संकट में है युवाओं की बेरोजकारी एवं महंगाई चरम सीमा पार कर चुकी है भारत सरकार रिजर्व बैंक से पैसे ले चुका है साश के संसा कि निजी करेंट तीव रिगती से हो रही है कुछ चुनिंदा अद्योग पतियों को बैंकों द्वारा असीमित लोन देने वे वापस ना होने के कारण बैंकों की हालत गंभीर हो गई है आम जंता का बैंकों में जमाराशी असुरक्षित महसूस कर रहे हैं ऐसी स्थिती में सरकार द्वारा अपने नाकामियों को छेपाने के लिए एनर्सी एनपियार सी ए इलाकर देश में सांप्रदाइक फैलाने का प्रयास किये जा रहा है ऐसे कानून को वापस लेते हुए देश में शांती व्यवस्था बनाए रखने उक्तत्तों पर विचार कर देशित में का गार पर है और केनर सरकार की हट धर्मितावे गलत नीतियों के कारण पून जीवात का वर्चेस वो बढ़ रहा है ऐसे में लोकतंत्र खत्रे में हैं ऐसे में समुचित कदम उठाया जाए इस दोरान सभी समाजिक संगटनों के तत्वधान में समवधानिक दाइरे में रहते हुए देश को बचाने के लिए आज से लेकर पंद्रा दिवस के अंदर कभी भी अनिश्चित कालीन धर्ना प्रदर्शन करने के लिए हम बाद होंगे जिसकी संपोन जवाबदारी साशन प्रसाशन की होगी उक्तवसर पर वरिस्च समाज सेवी अश्रफ अली अंसारी राम प्रसाश साकेट इंडियन लॉयर्स असोसियेशन से कारेवाग अध्यक्ष उसेद हसन सिद्धिकी अधिवक्ता उपाध्यक्ष शाम सुंदर साह सचेव सुनील कुमार शह एग्वोकेग विध्यावती शाह गंगा प्रशाश साह मुस्लिम वेलफेर फाउंडेशन के अध् पुद्दीन अंसारी शिव नारायन जावेट अश्रफ संजय मौम्मद नदीम खान राम केश्वर कश्वा रफियुल्ला बैग मौम्मद इल्यास खान अजय शाह मौमद इर्शाद खान आरकेशा मकसूद रजा मुझमिल हुसेन इत्यादी लोग उपस्तित रहे सिग्रॉ कोली से अनल्दोबै की रिपोर्ट